किसान भाइयों, जो आज की हमारी वीडियो है वीडियो है जी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ऐलान किया है, अनाउंसमेंट की है। वैसे तो अनाउंसमेंट ये तीन चार महीने पहले की की है, लेकिन अब ये रिन्यूएबल कर दी गई है और इसके ऑनलाइन आवेदन भी हो रहे हैं। मैं सब कुछ बताऊंगा इसके बारे में कि क्या क्या लाभ होने वाला है, कितने ज़्यादा ज़मीन वाले किसान भाई ले सकते हैं या कम ज़मीन वाले ले सकते हैं, या लेडीज़ जो महिलाएं हैं वो ले सकती हैं, या मेल ले सकते हैं, पुरुष ले सकते हैं, और कहाँ पे ये आपको आवेदन करना है, कहाँ पे इसका रजिस्ट्रेशन करना है और किसान के पास क्या क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए, ये सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। और सबसे पहले जो भाई हमारी वीडियो नए देख रहे हैं तो वो भाई हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि हमारे वीडियो में जो ट्रैक्टर दिखाए जाते हैं वो प्रैक्टिकली दिखाए जाते हैं, खेत में चला के दिखाए जाते हैं। एक बार आप चैनल पर नज़र मार सकते हैं। चलो आइए भाइयों, सबसे पहले बता दूं कि ये जो आ, हम ये जो प्रधानमंत्री की सब्सिडी की स्कीम है, ये आप कोई सा भी ट्रैक्टर ले सकते हैं, चाहे फार्म ट्रैक हो, मैसी हो, पावर ट्रैक हो, जॉन डियर हो, महिंद्रा हो, कोई भी ट्रैक्टर आप इसमें ले सकते हैं। उसमें जो एक क्वालिफिकेशन चाहिए, बोलते हैं कि एक जो क्या क्या एक सीमित चीज़ें चाहिए, मैं बता देता हूँ। सबसे पहले तो जो किसान है, कि ये चीज़ किसी ने नहीं बताई, मैं बता दूँ, जो किसान है, किसान वो तीस बीघे से कम वाला किसान होना चाहिए और उसने पहले कभी सात साल के अंदर, मतलब कि जो पिछले साल सात साल हैं, उसमें नया ट्रैक्टर या कोई ऐसी सब्सिडी वाली जो लाभ ना उठाया हो। जैसे कुछ भाइयों ने उत्तर प्रदेश की बात करूं तो अस्सी प्रतिशत छूट आई थी इम्प्लीमेंट पे, रूटावेटर पे, प्लो पे और मल्चर पे। जिन भाइयों ने वो छूट ले लिया उनके लिए ये छूट नहीं है। ये उन भाइयों के लिए छूट है जो भाई अभी तक उन्होंने पिछले सात साल में ना तो नया ट्रैक्टर लिया है और ना कोई ऐसी छूट का फ़ायदा उठाया है। तो आप सबसे पहले क्या करें, आपको ना, जैसे आप किसान हैं तो आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए, वोटर आईडी कार्ड होना चाहिए, किसान के नाम ज़मीन होनी चाहिए और बैंक अकाउंट होना चाहिए। बेसिक सी चीज़ें लगभग सभी के पास ये चीज़ें होती हैं। और अगर आपके आसपास C S V C S C को सेंटर है तो आप वहाँ जाके इसको ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं, पंजीकरण करा सकते हैं। इसको पंजीकरण बोल देते हैं किसान भाई, और अगर इंग्लिश में बात करें तो रजिस्ट्रेशन बोल देते हैं। और अगर आपको वहाँ पे कुछ नहीं इसकी ज़रूरी सूचना मिलती तो आप अपने नज़दीकी ब्लॉक, जो ब्लॉक होते हैं अपना, वहाँ पे जाके इसके बारे में बी डी ओ साहब से या कोई और जो कर्मचारी हैं उनके उनके उनसे पूछ सकते हैं कि ये स्कीम कैसी है और हमें इसका लाभ लेना है। इस योजना के तहत आप छोटे से छोटा और बड़े से बड़ा ट्रैक्टर ले सकते हैं। उसमें होगा क्या कि अगर आप मेल मतलब कि पुरुष के नाम ज़मीन है और उसमें सब्सिडी लेना चाहते हैं तो आपको थोड़ा प्रतिशत कम सब्सिडी मिलेगी। लेकिन आप महिलाएं हैं और अगर आप विडो हैं, वैसे तो अगर महिला भी हैं, आप महिला भी खेती करती हैं, आपके नाम ज़मीन है, तो आपको ज़्यादा कम से कम भी दस प्रतिशत पुरुष से ज़्यादा सब्सिडी मिलना है।
सबसे ज़रूरी बात भाइयों, अगर आपके पास नगद पैसे देने के लिए नहीं है तो आप इसका लोन भी करवा सकते हैं और लोन में जो आपका बैंक अकाउंट लगा होगा उसमें आ, आपके जो सब्सिडी के पैसे हैं वो उसमें ऑटोमेटिकली ट्रांसफ़र हो जाएंगे। किसान भाई, इसमें एक और बहुत ज़रूरी बात यह है कि अगर आपके परिवार में कोई भी बंदा सरकारी नौकरी पे है तो उसको ये जो सब्सिडी का लाभ है वो नहीं प्राप्त होगा। ये सिर्फ अगर सिविलियन है, कोई पैसे प्राइवेट नौकरी करता है तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। अगर कोई पेंशनर भी है तो आपको ये सुविधा नहीं मिलेगी।